जिस मूवी को आज में explain करने जा रही हूँ वो hatchet part 2 है ये मूवी अपनी पिछली मूवी से linked है इस मूवी को understand करने के लिए part 1 देखना compulsory है वरना वीडियो समझ नहीं आए और अब चलते हैं मूवी की explanation के तरह ये मूवी exact वही से start होती है जहां पर part 1 end हुआ था जहां क्राव ने मेरीबैत को पकड़ लिया था मैरीबैत अपने जान बचाने के लिए उसकी आँप पर मार कर उसकी आँप फोर देती है और वो पानी में जा गिरता है और मेरीबैत मोगे का फायदा उठा कर वहां से दूर चली जाती है तब किसमत से एक आदमी जो उसे देख लेता है और अपने घर ले आता है और जैक कोई और नहीं बलके वही आतमी था जो चिला चिला कर उन लोगों को उस सौंप पर जाने से मना कर रहा था मेरीबैत उसे बताती है कि विक्टर क्रावली ने सब को मार दिया है और अब वो उसके पीछे बड़ा हुआ है तब जैक कहता है क उसने तो उन सब को रोकने की बहुत कोशिश की थी लेकिन किसी ने भी उसके एक नहीं सुनी वो कहती है कि वो अपने फादर और भाई को यहाँ पर डूनने आई लेकिन करावली ने तो उनको बिमार डाला जैक उससे उसका नाम पुछता है तब वो अपना नाम मेरीबैत डेंस्टन बताती है उसका नाम सुनते ही जैक को पता चल जाता है कि यह सैमसें डेंस्टन की बेटी है जैक उसे कहता है कि वो उसके घर से निकल जाए तब मेरीबैत कुछ भी समय नहीं पाती कि अचानक से जैक को क्या हो गया है वो एक शॉट गन उठा लेता है और कहता है कि अगर तुम्हें आंसर चाहिए तो रेफ जॉम्बी के पास चले जाओ लेकिन यहां से निकल जाओ और मेरी बैट वहां से चले जाती है थोड़े गेर गुजरने के बाद जैक को बाहर किसी की आहट सुनाई देती है और वो बिल्कुल अलर्ट हो जाता है तब ही पीचे से विक्टर क्राउली आता है और उसकी आंते बाहर निकाल कर उसी सही उसका गला गोटने लगता है वो इतनी बुरे तरीके से इतनी मस्पूर्टी से उसका गला गोटता है कि उसका सर ही धर्ड से अलग हो जाता दूसरी तरफ मेरी बैट जो सॉम्ब से निकल कर रेव जॉम्बी के पास आ जाती है जॉम्बी उस वक्त उसे कोई बात नहीं करता और उसे बात में आने का कहता है तब वो कहती है कि जैक नहीं उसे यहां बेज़ा है और उसने कुछ जरूरी बात करनी है और तब वो उसे अंदर बुला लेता प्रेवियस नाइट उसके साथ जो जो इंसिडेंट्स हुई वो सब उसे बता देती है लेकिन वो जॉंबी सबसे पहले उस बोट के ड्राइवर के बारे में पुछता है और वो कहती है कि वो भी मारा गया है ये सुनकर जॉंबी उसे बताता है कि वो बोट उसी की थी और वो चोरी से वो टूर करवाता था और उसी की कहने पर शोन वो टूर करवाने गया था मैरी बैट उसे अपने फादर का नेम बताती है और ये पुछती है कि वो उनके बारे में क्या जानता है और तब जॉंबी उसके सामने एक स्टोरी नरेट करता है वो बताता है कि जब वो चोटा बच्चा था तब थॉमस क्राउलिम नाम का एक आड़नी अपनी वाइफ शैनन के साथ उस जंगल में रहता था शाइन बहुत ज्यादा बिमार थी उसे स्ट्रमिक कैंसर था और ये बिमारी अंदर ये अंदर उसे खा रही थी शाइन की एक नर्स थी जो उसका चेक अप करने आया करती थी आइस्ता इस्ता थॉमस और वो नर्स एक दूसरे के काफ़े क्लोज हो गए और नाट चाहते हुए भी थॉमस अपने वाइफ को दोका दे रहा था क्योंकि वो हालात से काफी मजबूर हो चुका था उसकी वाइफ अब सिर्फ एक जिन्दा लाश की तरहा थी जो अपने मरने का इंतजार कर रही थी थॉमस रोज उसे थोड़ा थोड़ा मरता हुआ देख रहा था और उसका दुख दर्द समझने वाला कोई नहीं था इस वक्त में जब वो नर्स उसके करीब आई तो वो भी अपने इमोशन्स को कंट्रोल नहीं कर पाया काफे दिन तक वो अपने अफियर को शाहिन से चुपा कर रखते है लेकिन फाइनली वो दिन आ जाता है जब उन्हें ऐसा डगता है कि शाहिन मर चुकी है और उसी दिन वो हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहने का डिसियन देते दिन शाहिन अभी मरी नहीं थी और वो उन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लेती है और तब वो उनकी होने वाले बच्चे को कर्स देखकर मर जाती है और आखिर कार वो दिन आ जाता है और उनका बच्चा पैदा होता है तो वो इतना बचसूरत होता है कि उसको देखकर ही उसकी माँ मर जाती है हलांकि थॉमस भी विक्टर से नफरत करता था लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो उससे प्यार भी करने लगता है क्योंकि वो उसका एक लोता बच्चा था और फिर हैलोवीन की वो रात आती है जब तीन बच्चों की शरारत से विक्टर कराउली मारा जाता है और देस साल गुजरने के बाद थॉमस की जिन्दी का भी दी एंड हो जाता है और वो भी मर जाता है और बस उसी दिन से विक्टर क्राउली हर रात उस सौफ में अपने फादर को डूनता है और इस बीच उसके रास्ते में जो भी आता है वो उसे मार डालता है लेकिन इन सब से मेरी बैट की फादर का क्या लेना देना था और अब एक बड़ा सिक्रेट एक्सपोज होता है और वो ये था कि विक्टर क्राउली जिन तीन बच्चों की वज़ाए से मरा था उनमें एक मेरी बैट का फादर था तब मेरी बैट जोंबी को कहती है कि वो दुबारा से उसे वहाँ लेकर जाए वो कहती है कि वो अपने फादर और भाई के डड़ बोडी को लाकर दफनाना चाहती है लेकिन जोंबी को समझ लग जाती है कि वो सिरफ रेविन चाहती है जिसके लिए वो साफ इंकार कर देता है तब मेरीबैट पुलिस को उसके इस सौंटोर के बारे में बताने के धंकी देती है और फिर वो वो वहाँ जाने के लिए एगरी हो जाता है लेकिन वहाँ जाने के लिए भी वो एक शर्त रपता है वो एक आदमी के डिमांड करता है जो मेरीबैट का अंकल था तब Marybeth भी उसकी बात मान लेती है और वहाँ से चली जाती है Marybeth के जाने के बाद जॉंबी वैल ट्रेन हंटर को इकठा करने के लिए कहता है जिसमें Trent नाम की आत्मी को वो specially mention करता है दूसरे तरफ Marybeth अपनी अंकल के पास जाती है और उसे सारा इंसिडेंट बता देती है जिस पर उसके अंकल कहते हैं कि विक्टर क्राउले सिरफ एक अफवा है और उसे पुलिस को बताना चाहिए तब मेरी बैट कहते हैं कि एक बार वो उसके साथ उस सौंप पर चले और वहां से आने के बार वो सब कुछ पुलिस को बता देगी वो इस बात पर एगरी हो जाता है और वो दोनों वहां चलने के लिए कयार हो जाते मेरी बैट फिर से जॉंबी के पास जाती है और वहां पर वो सारे हंटर्स इकठा हो चुगे थे जॉंबी उन सब हंटर्स को बताता है कि उन्होंने वहां पर उसकी बोट ढूणने जाना है जिसके बदले में वो उने इनाम भी देगा वो कहता है कि इस बेच उने किसी का शिकार भी करना पड़ेगा और जैसे ही वो विक्टर क्राउली का नाम लेता है सब वहां से उठकर चले जाते हैं और वो आदमी ट्रेंट भी वहां से जाने लगता है तब जॉम्बी उसे डबल मनी का लालच दे कर किसी तहां रोक लेता है वहां पर बहुत ही कम लोग रह चुके थी वो उन्हें कहता है कि बोट लाने के 500 डालर और क्राउली का सर लाने के 5000 डालर कैश देगा और वो लोग पूरी तैयारी करके वहां से निकल पड़ते वहां पहुंचते पहुंचते उन्हें शाम हो जाती है वो सब वहां पर बोट डूढने लग जाते हैं और देखते ही देखते रात हुझाती है क्योंकि उनका मानना था कि विक्टर क्राउली सिर्फ एक कहानी है रियलिटी नहीं और उसके पीछे टाइम बेस्ट करने की बजाए वो अलिगेटर्स पकड़कर पैसा कमाने और तब भी उन्हें क्राउली की आवास सुनाई देती है और वो सोचते हैं कि शायद उनके साथ कोई प्रैंक कर रहा है तब एक हंटर आगे बढ़के चेक करने की कोशिश करता है और जाडियां में से क्राउली निकल कर आता है जो उसे दबोच लेता है वो हैचेट से उसे बार बार मार कर हतम कर देता है और वो आदमी जो अकेला रह जाता है वो बोट स्टार्ट करके वहाँ से भागने की कोशिश करता है लेकिन विक्टर क्राउली उसे भी पकंड लेता है और बोट के प्रोपेलर में उसका मौ देकर उसे भी मार डालता है दूसरी तरफ जॉंबे जेस्टिन को बताता है कि उसके पास क्राउली को मारने का प्लैन है वो उसे बताता है कि क्राउली के मरने में जिन टीन बच्चों का हाथ था उनमें एक था मेरी बैट का फादर दूसरा उसका अंकर और तीसरा वो आदमी ट्रेंट जिसे वो डबल मनी देकर यहाँ पर लाया था मेरी बैट के डैट को तो क्राउली ने मार डाला और जब वो इन दोनों को भी मार डालेगा तब उसका रेविंज पूरा हो जाएगा और क्राउली का ये चैप्टर यही क्लोज हो जाएगा और वो सौफ फिर से खूल जाएगा और उसका टूर का बिजनर फिर से कांटीनिय हो जाएगा ये सब कुछ वो काफी देर से सोच रहा था और आखिर उने रिप्टर क्राउली का घर मिल जाता है लेकिन वहाँ पर कोई डैट बॉडि नहीं होती मेरी बैट के भाई और उसकी फादर के डैट बोडि भी वहाँ से घाइब थी उन लोगों के साथ आए हुए एक लड़का और लड़की लेटन और एवरी बाहिर होते है और तब एवरी को पता ही नहीं जलता क्राउली लेटन का सर ही काट देता है लेकिन जब तब उसे पता चलता काफी देर हो जाती है और क्राउली उसे भी मार डालता है उन हंटर्स में जॉन और वर्नॉन को जाडियों में से किसी की आवाज आती है और तब वो दोनों चेट करने जाते हैं और तब क्रावली एक बड़ी सी चेंसो उनकी सामने लेकर आ जाता है और पहली ही बार में दोनों को बीच में से काट कर उनकी दो टुकडे कर देता है ये सारा शोर सुनकर ट्रेंट काफी अलेर्ट हो जाता है जस्टिन और मेरीबैट एक कमरे में चुप जाते है और वहां जस्टिन जॉम्बी का सारा प्लैन मेरीबैट को बता देता है और ये सुनकर वो अपने अंकल बॉब को बचाने जाती है तब जस्टिन जल्दी से दर्वाजा बंद करके उसके आगे चेयर फसा देता है लेकिन उसे ये नहीं पता था कि क्राउली उसके पीछे ही है वो एक बेल्ट सेंडर से उसका आदा सर काट कर उसे मार डालता है और इसके बाद वो दर्वाजा तोड़ कर उन लोगों पर अटैक कर देता है वो ट्रेंट को पकड़ लेता है लेकिन ट्रेंट किसी मॉंस्टर से कम नहीं था और वो बड़ी बहादुरी से विक्टर क्राउली का मुकाबला करता है वो क्राउली को इतना मारता है कि मार मार कर उसका बुरा हाल कर देता है और जैसे ही वो एक चौपर से क्राउली को मारने लगता है बदले में क्राउली उसके टांग ही तोड़ देता है और उसका मूँ टेबल में फसा कर टांग मार कर सर से धड़ को अलग कर देता है जॉंबी सबरदस्ती मेरी बैट को घर से बाहर ले जाता है और बॉब को अंदर ही बंद कर देता है और क्राउली आकर बॉब को पकड़ लेता है और उसे भी मार डालता है तब जॉंबी समझता है कि अब क्राउली का रेविंज पूरा हो गया है और अब वो वापिस नहीं आएगा मेरी बैट ये सब पुलिस को बताने की धंगी लेती है जिस पर जॉम्बी उसे शूट करने लगता है और तब ही वो उसे एक बात बताती है वो कहती है कि बॉब उसका असली अंकर नहीं था और वो जाकर सीधा उसे पकड़ लेता है लेकिन क्रावली उसे हैचेट से मार मार कर उसकी दो टुकड़े कर देता है जॉम्बी का गलत सोचना था क्रावली मरा नहीं था और ना ही उसका बदला पुरा हुआ था क्रावली उसकी स्पाइन पकड़ लेता है और उसके जिसम को खाल से ही अलग कर देता है और मोके का फाइदा उठाकर मेरी बैट एक हैचेट लेकर क्राउली के फेस पर बहुत जादा मारती है वो हैचेट से उसे इतना मारती है कि उसका फेस ही खतम हो जाता है लेकिन फिर भी वो अपने फिंगर्स को मौव करता है और इसके बाद मेरी बैट एक शॉटगन देकर आती है जिससे उसके चेरे के चीथड़े उड़ा देती है अब एक बाद तो साव जाहिर है कि विक्टर क्राउली अभी भी मरा नहीं है वो अभी भी जिन्दा है और ये मूवी यही पर एंड हो जाता है